हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पढ़ाई विद पीके में। दोस्तों, आज हम आप सभी के लिए लेके आए हैं एक बहुत बड़ी अपडेट झारखंड पंचायत चुनाव 2022 से संबंधित कि निर्वाचन आयोग ने जारी कर दिया है उम्मीदवारों का चुनाव चिन्ह। यानी कि जो भी उम्मीदवार panchayat chunav लड़ेंगे, चाहे वे जिला परिषद के पद पे हों, पंचायत समिति के पद पे हों, मुखिया के पद पे हों या वार्ड के पद पे हों, तो उनके क्या क्या चुनाव चिन्ह हो सकते हैं, तो इसे जारी किया गया है निर्वाचन आयोग के द्वारा, राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा। तो आज के इस वीडियो हम जानेंगे कि कौन-कौन से चिन्ह किसे आवंटित किए जाएंगे, क्योंकि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आलमगीर आलम ने बोला है कि जबकि बार जो panchayat chunav होंगे वह ओबीसी आरक्षण के बिना ही होंगे, क्योंकि यदि ओबीसी आरक्षण दिया जाता है तो panchayat chunav में डेढ़ से दो साल की देरी हो सकती है। तो यह बोला गया था आलमगीर आलम के द्वारा, हालांकि सरकार के द्वारा कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट अभी नहीं आया है, ठीक है। तो कल मैंने वो आपको बताया। तो चलिए आज हम बात करते हैं चुनाव चिन्ह को लेकर। और हाँ, बहुत से लोग बोलते हैं कि सर आपको फेक जानकारी देते हैं, आपकी दी गई जानकारी गलत होती है। तो मैं उसे एक बार फिर से बताना चाहता हूं कि मेरे द्वारा दी गई सभी जानकारी बिल्कुल सही होती है और मैं ऑथेंटिक सोर्स से ही जानकारी देता हूं। तो आज आपका देख सकते हैं, आज का जो हमारी जानकारी है वह भारत झारखंड गजट से संबंधित है और गजट का यह ऑफिशियल पेज है, मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, इसलिए यह बिल्कुल सही जानकारी है, इसमें कोई भी झूठ नहीं है। यहाँ पे जो मैं चुनाव चिन्ह दिखाऊंगा वही चुनाव चिन्ह उन्हें मिलेंगे। तो ये झारखंड गजट से जानकारी है, झारखंड सरकार द्वारा इसे प्रकाशित किया गया है। तो चलिए जानते हैं इस अधिसूचना के बारे में। तो यहाँ पे आपको दिया गया है, आप देख सकते हैं कि त्रिस्तरीय पंचायतों के लिए निर्वाचन की शुद्धता सुनिश्चित करने तथा ऐसे निर्वाचनों के उचित एवं दक्षतापूर्ण रीति की से संचालन के हित में भारत के संविधान का अनुच्छेद 243 के तथा झारखंड पंचायत राज अधिनियम 221 की धारा छियासठ के द्वारा झारखंड राज्य क्षेत्र के अंतर्गत पंचायतों के निर्वाचन का अधीक्षण, निदेशन एवं नियंत्रण के अधीन प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए झारखंड पंचायत निर्वाचन नियमावली 2001 की नियम 44 के प्रावधानों राज्य निर्वाचन आयोग के पंचायतों के निर्वाचन के लिए निमित्त निर्वाचन प्रतीक, देखिए यहाँ पे दिया गया निमित्त निर्वाचन प्रतीक यानी कि चुनाव चिन्ह की विशिष्टता एवं आवंटन के लिए निम्नलिखित आदेश देता है। तो देख सकते हैं कि ये ऑफिशियल वेबसाइट में दिया गया है कि निर्वाचन प्रतीक के आवंटन किया देता है। तो क्या क्या निर्वाचन प्रतीक होंगे उसे हम जानेंगे उसके आगे में। तो इसमें हमें दे दिए गए हैं पांच टाइप के निर्वाचन प्रतीक दिए गए हैं। चलिए उससे पहले हम जानते हैं कि जब तक संदर्भ अथवा प्रसंग से अन्यथा अपेक्षित न हो, इस आदेश में आयोग से अभिप्रेत झारखंड पंचायत राज अधिनियम 2001 के यथा संशोधित की धारा छियासठ एक में उल्लिखित राज्य निर्वाचन आयोग त्रिस्तरीय panchayat chunav से अभिप्रेत ग्राम पंचायत, पंचायत समिति एवं जिला परिषद निर्वाचन क्षेत्र से मतलब है ग्राम पंचायतों के प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र, मुखिया का निर्वाचन क्षेत्र, पंचायत समितियों के क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्र। तो ये सभी जो इसमें दिए गए हैं वह सब यहाँ पे आपके हैं। तो यहाँ पे जो हमें यह जानना है वह हमें सबसे पहले तो यह जानना है कि इसमें कितने कैटेगरी में हमें निर्वाचन चिन्ह यानी कि चुनाव चिन्ह दिए जाएँगे। तो इसमें आपके पाँच प्रकार के होंगे। आपके चुनाव चिन्ह है वो पाँच प्रकार से दिए जाएँगे। जो पहला है वह जिला परिषद के क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों के सदस्यों के लिए राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा इस कार्य हेतु करनांकित मुक्त निर्वाचन क्षेत्र। तो पहला जो लिस्ट होगा वह जिला परिषद के लिए होगा। दूसरा, पंचायत समिति के क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों के सदस्य के लिए राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा इस कार्य हेतु करनांकित मुक्त निर्वाचन क्षेत्र। तो दूसरा जो सूची होगा वह पंचायत समिति के सदस्यों के लिए होगा। और तीसरी है मुखिया पद के लिए राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा इस कार्य हेतु करनांकित मुख्य निर्वाचन प्रतीक, यानी तीसरा आपके मुखिया पद के लिए होगा। और चौथा, ग्राम पंचायत के प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र के सदस्य के लिए राज्य निर्वाचन द्वारा इस कार्य हेतु करनांकित मुक्त निर्वाचन प्रतीक, यानी कि जो आपका चौथा है वह चौथा आपके प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र के सदस्यों के लिए, जैसे कि हम लोग वार्ड बोलते हैं तो वार्ड के लिए होगा चौथा। और जो पांचवा जो सूची दी जाएगी वह होगा सुरक्षित मुक्त निर्वाचन प्रतीक। जिला परिषद के क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों के सदस्य पद के अभ्यर्थी, पंचायत समिति क्षेत्र निर्वाचन क्षेत्र के सदस्य के अभ्यर्थियों, मुखिया पद के अभ्यर्थियों एवं ग्राम पंचायत के प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र के सदस्यों के अभ्यर्थियों को उपपंडिका क, ख, ग एवं घ में यथा निर्धारित प्रतीक चिन्ह के समाप्त हो जाने पर, यानी कि जो उन्हें चुनाव चिन्ह की जो लिस्ट क, ख, ग और घ में दिए गए यदि वो समाप्त हो जाते हैं, यदि उनसे ज़्यादा भी अभ्यर्थियों की संख्या, उम्मीदवारों की संख्या होती है तो उसे इस सुरक्षित निर्वाचन प्रतीक को आवंटित किया जाएगा, यानी कि जो पाँचवें लिस्ट में है उसे आवंटित किया जाएगा। चलिए उस देखते हैं कि कौन से लिस्ट में क्या-क्या हैं। तो अब हम एक एक लिस्ट को यहाँ पे देखेंगे। तो निर्वाचन प्रतीक का आवंटन किस प्रकार होगा, यहाँ इसके बारे में है कि निर्वाचन पंचायतों के प्रत्येक सविरोध निर्वाचन में इस आदेश के अधीन निर्वाची पदाधिकारी के द्वारा किसी निर्वाचन क्षेत्र में ग्राम पंचायत के सदस्य, मुखिया, पंचायत समिति के सदस्य, जिला परिषद के सदस्य के प्रत्येक पद के लिए निर्वाचन लड़ने वाले, चुनाव लड़ने वाले प्रत्येक अभ्यर्थी को नियत तिथि, समय व स्थान पर अलग-अलग यथा निर्दिष्ट निर्वाचन प्रतीकों में से कोई एक प्रतीक आवंटित किए जाएँगे। यानी नियत तिथि, समय एवं स्थान पर अलग-अलग यथा निर्दिष्ट निर्वाचन प्रतीक में से कोई एक निर्वाचन प्रतीक आवंटित किया जाएगा। यह निर्वाची पदाधिकारी पर निर्भर करेगा कि किसे कौन से प्रतीक दिए जाएं। तो यह यहाँ पे था इसका। तो चलिए अब हम देखते हैं एक एक को। तो सबसे पहले देखिए हमारे पास है लिस्ट क। लिस्ट क में मैंने बताया था कि इसमें जो होगा वह जिला परिषद के क्षेत्र निर्वाचन क्षेत्र के सदस्यों के लिए मुक्त निर्वाचन प्रतीक होगा, यानी कि इसमें जिला परिषद के इसे प्रतीक मिले जाएंगे। तो देख सकते हैं इसमें आपका क्या है, एयर कंडीशनर है, चपाती रोलर है, ऑटो रिक्शा, चिमनी, चूड़ियाँ, नारियल foam, battery torch, computer mouse, bench, घन, बिस्किट, हीरा, बक्सा, डॉली, ईंटें, ड्रिल मशीन। तो ये सभी चीज़ें जो हैं यह आवंटित की जाएंगी आपके जिला परिषद के सदस्यों को।
क्या क्या? तो एयर कंडीशनर मिल सकती है, चपाती रोलर मिल सकती है, ऑटो रिक्शा मिल सकती है, चिमनी मिल सकती है, चूड़ियाँ मिल सकती है, नारियल फॉर्म मिल सकते हैं, बैटरी टॉर्च मिल सकते हैं, कंप्यूटर माउस मिल सकता है, बेंच या फिर घन, बिस्किट, हीरा, बक्सा, डॉली, ईंटें, ड्रिल मशीन, बाल्टी, बिजली का खंभा, कैमरा, बांसुरी। इसके साथ और क्या क्या हो सकता है? तो कारपेट, फव्वारा, सीसीटीवी कैमरा, कीप। इस तरह के टोटल 24 इस तरह के टोटल 24 चुनाव चिन्ह हैं जो कि इन्हें मिल सकते हैं। तो यदि 24 से ज़्यादा जिला परिषद के सदस्य होते हैं तो उसे आरक्षित निर्वाचन प्रतीक में से कोई एक प्रतीक दिया जाएगा। इस तरह से देख सकते हैं जिला परिषद के लिए यहाँ पे 24 प्रतीक दिए गए हैं। और हाँ, इसके जो चिन्ह होगा यानी जो इसका जो इमेज होगा जो वह भी राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा ही आपको दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि आप सीसीटीवी कैमरा तो अपने मन से कोई भी सीसीटीवी कैमरा कोई भी डिजाइन का ले लें, नहीं, वो आपको दिया जाएगा राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से ही कि आपको किस तरह का लेना है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले लिस्ट की ओर। तो अगला लिस्ट है जो लिस्ट नंबर दो, जो कि मैंने बताया, यह होगा आपका पंचायत समिति के क्षेत्र निर्वाचन क्षेत्र के सदस्यों के लिए मुक्त निर्वाचन प्रतीक। तो इसमें क्या क्या है? तो इसमें आपका अलमारी, चप्पलें, बेबी वॉकर, चिमटी, बल्ला, कलर ट्रे और ब्रुश, मोतियों का हार, चारपाई, साइकिल पंप, कप और plate, black board, diesel pump, double रोटी, द्वार घड़ी, ब्रिकफेस, ब्रीफकेस, डंबल्स, केक, लिफाफा, can, football, carrom board, frock, जंजीर, गन्ना किसान। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे इतने जो चिन्ह मैंने अभी बताए वह आपके होने वाले हैं पंचायत समिति के चिन्ह। कौन कौन से? तो अलमारी, चप्पलें, बेबी वॉकर, चिमटी, बल्ला, कलर ट्रे, मोतियों का हार, चारपाई, साइकिल पंप, कप और plate, black board, diesel pump, double रोटी, द्वार घड़ी, ब्रीफ केस, डम्बल्स, केक, लिफाफा, उसके साथ can, football, carrom board, frock, जंजीर और गन्ना किसान। तो ये सब जो हैं वह सब आपके होंगे पंचायत समिति के सदस्यों के लिए। चलिए आप देखते हैं मुखिया के सदस्यों के लिए क्या क्या है। तो ग्राम पंचायत के मुखिया पद के लिए जो उम्मीदवार होंगे उनके लिए निम्न चिन्ह हैं। तो इसके लिए है सेब, गुब्बारा, बल्लेबाज, बेल्ट, दूरबीन, आदमी व पाल, शतरंज board, coat, computer, crane, cutting plier, dish antenna. उसके साथ ही नो डिश एंटीना नौकायित, ब्रेड टोस्टर, दरवाजे का हैंडल, ब्रोश, कान की बालियाँ, कैलकुलेटर, एक्सटेंशन बोर्ड, शिमला मिर्च, फुटबॉल खिलाड़ी, फूलगोभी, फ्राइंग पैन, चक्की, गैस सिलेंडर। तो ये सभी चुनाव चिन्ह दिए जाएंगे मुखिया के सदस्यों को, जो कि मैंने यहाँ पे बताया। अब हम चलते हैं अपने अगले लिस्ट पे, जो कि हमारा है ग्राम पंचायत के यानी कि वार्ड के लिए। तो इसमें आप देख सकते हैं जो है गैस का चूल्हा, कड़ाही, कांच का गिलास, नाशपाती, हरी मिर्च, कलम की नीब सात किरणों के साथ, टोपी, pencil sharpener, helmet, petrol pump, ice cream, अनानास, कटहल, प्लेट स्टैंड, भिंडी, पॉचिंग मशीन, कुंडी, अंगूठी, लोडो, रूम कलर, माचिस की डिब्बी, सेफ्टी पिन, नेल कटर, कैंची। तो इतने चिन्ह हैं जो दिए जाएँगे आपके वार्ड के जो उम्मीदवार होंगे उनके लिए। तो देख सकते हैं हर सबके लिए चौबीस चौबीस चिन्ह आवंटित किए गए हैं। सबके लिए चौबीस चौबीस चिन्ह आवंटित किए गए हैं, चाहे वो मुखिया प्रत्याशी हो या पंचायत समिति प्रत्याशी हो या जिला परिषद प्रत्याशी हो या वार्ड के लिए प्रत्याशी हो, तो सभी को चौबीस चौबीस चुनाव चिन्ह आवंटित किए गए हैं। यदि उससे ज़्यादा अभ्यर्थियों की संख्या होती है तो उसे आरक्षित प्रतीकों में से प्रतीक मुहैया कराए जाएँगे। तो आरक्षित में कितने प्रतीक शामिल, तो इसमें भी आपके टोटल चौबीस प्रतीक शामिल हैं, जिनमें कि आपके उपहार, भेंट, ग्रामोफोन, मटर, हाथ गाड़ी, pen stand, headphone, pendulum, hockey और बाल, फोन चार्जर, गर्म पानी गर्म करने की रॉड, करनी, केतली, हांडी, lady purse, razor, letter box, road roller, lunch box, room heater, mica, आरी, गले की टाई और सिलाई की मशीन। तो ये सभी आपकी आरक्षित सूची की होगी। चलिए अब जानते हैं यदि प्रतीकों के आवंटन में भूल या गलती किस प्रकार से सुधारी जा सकती है। निर्वाची पदाधिकारी द्वारा अभ्यर्थी को आवंटित निर्वाचन प्रतीक अंतिम होगा और बिना आयोग के पूर्वानुमोदन के निर्वाची पदाधिकारी द्वारा अभ्यर्थी को आवंटित निर्वाचन प्रतीक में कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा। निर्वाचन प्रतीक आवंटन के पश्चात तथा निर्धारित परिशिष्ट क, ख, ग, घ एवं उ में संलग्न आकृति के अनुसार आवंटित निर्वाचन प्रतीक की अनुकृति निर्वाची पदाधिकारी द्वारा यथास्थिति जिला परिषद के सदस्य, पंचायत समिति के सदस्य, मुखिया, ग्राम पंचायत के सदस्य के अभ्यर्थी को तत्काल उपलब्ध कराई जाएगी तथा इसकी पावती प्राप्त की जाएगी। यानी कि इसमें जो है वह आपका एक बार मिल जाने के बाद बिना आयोग के पूर्वानुमोदन के उसे चेंज नहीं किया जाएगा। तो यह था कि किसे कौन से प्रतीक चिन्ह मिल सकते हैं, जो कि मैंने यहाँ पे बताया आपको अपने इस वीडियो में। और अगले वीडियो में मैं बताऊंगा कि इनमें से कौन से प्रतीक किस प्रकार से दिखाई देंगे, यानी किस प्रकार से प्रतीक चुनाव चिन्ह उम्मीदवार बन ले सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो यहीं रखते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम, जोहार झारखंड।